आप लोगोंने वो खहावत सुने होगी ना बच्चों कि भगवान भी उनी की मदद करते हैं जो अपनी खुट की मदद करते हैं मतलब बिना महनत के तो बगवान जी भी आपकी हेल्प नहीं कर सकते तो आप कैसे सोच सकते हो कि बिना महनत करे हम CMA Foundation का एक्जाम क्लियर कर लें तो जो भी बच्चे सीरियर्स में पढ़ाई में अभी भी चाहते हैं वो कि हम पढ़ाई करें और 100 on 100 स्कोर करें इन CMA Foundation Law Exam तो ये वीडियो पूरी देखना यहां से देखना और कीपॉंस को नोट कर लेना I am sure कि आप अपना CMA का जो Law का पेपर है वो easily clear कर पाओगे with very good scores करना है कैसे उसमें 100 on 100 score करना है वीडियो पूरी देखना एंड तक देखना I am sure कि आप में इतना confidence आ जाएगा आप ये कहेंगे कि हां मैं ये law का पेपर easily निकाल सकता हूँ और सिरफ clear नहीं करूंगा 100 on 100 score करूंगा चीक है चालो जी सबसे पहले हम बात करेंगे भाया हमारा पेपर क्या है जो ये law and business communication का पेपर है उसका pattern क्या है बच्चों जी आपके दो पार्ट में ये divided पहला है business law दूसरा है business communication business law 80% weightage करता है business communication 20% weightage करता है basically business communication उसमें एकी chapter 20 marks का चीक है business law में आपके चार चाप्टर है 80 marks के देखते हैं कैसे आपका पहला चाप्टर इंट्रोडक्शन 10% यनकी 10 marks की weightage है इंडियन कॉंट्रेक्ट एक 30% या 30 marks की weightage है sale of goods act में 20 marks की weightage है नेगोशिबल इंस्रुमेंट act में भी 20 marks की weightage है business communication जैसे मैंने बताया सब्जेक्ट बहुत टेक्निकल रहता है टेक्निकल शब्दों का इस्तमाल होता है यहां पर ठीक है इसलिए मुश्किल लगता है दूसरी चीज यह सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें conceptual clarity के बिना काम ही नहीं चलेगा there should be no compromise on the conceptual clarity चीज़ों को याद करने से सिरफ read करने से सिरफ सुन लेने भर से नहीं चलेगा ठीक है तीसरी चीज यहां पर है कि भई लौ जितना time लगता है समझने में न उतना है कम time लगता है भूलने में तो आपको क्या करना है regular revisions करनी है timely revision करनी है multiple revisions करनी है ठीक है यह ल CMA Foundation के तो link हम आपको description box में दे देंगे वहां से आप courses को check out कर सकते हो आपको live classes मिलेगी live doubt support मिलेगा test papers मिलेंगे अपनी mock test papers हमारे design के वे mock test papers दे के अपने practice कर सकते हो और अपने result इंशॉर कर सकते हो तो जिन भी बच्चों को हमारे courses check out करने है link बेटा description box में available है उसके बाद आपको क्या करना है आपको अगर आप लौका वेपर निकालना चाहते हो ठीक है वो भी अच्छे score से तो खाली coaching लेके खाली वीडियो सुनने से कुछ नहीं होगा self study करना पड़ेगा self study के जादू को समझना पड़ेगा अगर आपने इसकी important समझ लीना देखो सिरफ यह तो C आज से अपना लिया तो बच्चे क्या करते हैं आज के टाइम में वीडियो सुननी वह भी 2x की स्पीड पे काम हो गया समझ आगया कल देखेंगे नहीं चलता बच्चे हैसे लोह में आप एक पढ़े के देखना एक पढ़ेज पढ़े के देखो फिर पता लगेगा आपको तो क्या करना है? Self study करनी है, खुद से पढ़ना है, खुद से time devote करना है, बुक खोलनी है, questions solve करने है, practice करनी है, जब तक ये नहीं करोगे तब तक नहीं हो सकता paper clear, ये लिखवालो में से, क्या करना है आपको? आपको self study करनी है, कैसे करनी है वो भी एक ट्रिक होती है, ठीक है आजो, आपको law के लिए basically मैं बताना चाहती हूँ, पहले बात तो 100% content cover करना है, no selective study, क्योंकि आपका target क्या है, 100 on 100, तो अपने target के साब साब को पढ़ाई करनी है, सरफ pass होने के लिए आप video नहीं देख रहे हो, तो आपको 100% content cover करना है, कोई यहाँ पी चीज नहीं बताई उसके बात क्या करना है आपको, नोट्स बनाने, अब आप सबी जानते हो यह CMA के चारो एक्जाम एक दिन पर होते हैं, तो क्या यह possible है कि आप एक दिन में बुक से सारी चीज रिवाइस कर पाओ, नहीं मैं, तो नोट्स बनाने है अभी से, तकि बात में दिक्कत ना हो, प समझो, आप экزाम से एक दिन पहले वाला जो दिन होता है न उसके लिए तैयारी कर रहे होते हो, इधनी महनेज जो हम करते हैं, नोट्स बनाते हैं, हाई-लाइटर लगाते हैं, अंडर- लाइन करते हैं चीजों को, कीवर्ड्स लिखते हैं, कीवर्ड्स लिखते हैं, क्यॉ lan बनाते हैं क्यों बनाते हैं एक्जाम से एक दिन पहले मुझे क्या पड़ना है वो मुझे क्लियर हो इसलिए तो आपको नो ליक के उन पॉइंट को याद करना है प्लीस यह मान लो इसको लिख लो इस बात को भी लिख लो इन फैक्ट लिख लिख के पॉइंट को याद करना है वर्ना हो जानी है गड़बड क्योंकि लो में जो वर्ड है ना उनका मीनिंग की समझ में नहीं आता बच्चों को और एक वर्ड कीवर्ड उसी बर डिपेंड करता अंसर क्या होगा अगर आपके कीवर्ड का मतलब नहीं समझा तो आप आंसर सॉल्फ करी नहीं पाओगे चारों आंसर आपको करेक्ट ही लगे तो यह बात मेरे नोट डाउन कर ले ना भईया लिख लिख के अगर आपने नहीं किय ना चीदों को लें मतलब पॉइंटर्स को लिख लिख के लर्न नहीं किया तो भी आपको सॉल्फ नहीं होने वाले आप से ठीक है